गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old days में आपका स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में हम चंद्रगुप्त मौर्य की उत्पत्ति से संबंधित मतों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप लोगों ने हमारा YouTube channel India old days subscribe नहीं किया हो तो आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन प्राप्त हो सकें और इसी प्रकार की आपको और भी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। तो देखिए, पढ़ते हैं चंद्रगुप्त मौर्य की उत्पत्ति। तो देखिएगा, मौर्य साम्राज्य का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था, जिसकी उत्पत्ति के संबंध में अनेक विद्वानों ने अलग अलग मत प्रकट किए हैं। चंद्रगुप्त मौर्य की उत्पत्ति के संबंध में ब्राह्मण, बौद्ध तथा जैन ग्रंथों में परस्पर विरोधी विवरण मिलते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य की जाति का निर्धारण भारतीय इतिहास की एक कठिन समस्या रही है। ब्राह्मण ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य को शूद्र अथवा निम्न कुल से संबंधित बताया गया है, जबकि बौद्ध तथा जैन ग्रंथ उसे क्षत्रिय सिद्ध करते हैं। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य को शूद्र अथवा निम्न कुल का किसमें कहा गया है, वो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, और बौद्ध तथा जैन ग्रंथ उसे किस वंश का बताते हैं, वो क्षत्रिय कुल का उसको बताते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य की उत्पत्ति विषयक विभिन्न मतों की समीक्षा इस प्रकार से देखिएगा। सबसे पहले है ब्राह्मण साहित्य का साक्ष्य। तो ब्राह्मण साहित्य व चंद्रगुप्त मौर्य की उत्पत्ति के बारे में क्या साक्ष्य देते हैं, इसके बारे में देखेंगे हम। ब्राह्मण साहित्य में सर्वप्रथम पुराणों का उल्लेख किया जा सकता है। ठीक है, पुराण नंदों को शूद्र कहते हैं। विष्णुपुराण में कहा गया है कि शिशुनागवंशी शासक महानंदी के बाद शूद्र योगी के राजा पृथ्वी पर शासन करेंगे। कुछ विद्वानों ने इस कथन के आधार पर मौर्यों को शूद्र सिद्ध करने का प्रयास किया है। तो ये जो शिशुनाग वंश है, नंद वंश है, हर्यक वंश है, इन सब के बारे में हमने पहले पढ़ लिया है। तो जो महाजनपद से संबंधित अपन ने वीडियो देखे थे वहाँ पे देखिएगा आप, इन हर्यक वंश, शिशुनाग वंश और नंद वंश और आपका मौर्य वंश, इनके प्रारंभिक शासकों के बारे में आपको वहाँ पे इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो देखिएगा, विष्णुपुराण के एक भाष्यकार श्रीधरस्वामी ने चंद्रगुप्त को नंदराज की पत्नी मुरा से उत्पन्न बताया गया है। उनके अनुसार मुरा की संतान होने के कारण ही वह मौर्य कहा गया।
तो श्रीधरस्वामी क्या कहते हैं? इसी प्रकार से दूसरा प्रमाण विशाखादत्त के मुद्राराक्षस नामक नाटक से लिया गया है। मुद्राराक्षस में चंद्रगुप्त को नंदराज का पुत्र कहा गया है, किंतु इसमें जो विवरण मिलता है उससे स्पष्ट हो जाता है कि चंद्रगुप्त नंदराज का वैध पुत्र नहीं था। क्यों? क्योंकि नाटक में ही नंदवंश को चंद्रगुप्त का पितृकुल भूतम अर्थात पितृकुल बनाया गया है, जो पितृकुल भूतम है उस पद का उल्लेख है। यदि चंद्रगुप्त नंदराज का वैध पुत्र होता तो उसके लिए पितृकुल का प्रयोग मिलता। फिर से एक स्थान पर लिखा गया है कि नंदराज का समूल नाश हो गया। यदि चंद्रगुप्त नंदराजा का वास्तविक पुत्र होता तो उसके बचे रहने का प्रश्न ही नहीं उठता। ठीक है, यह नाटक नंदों को उच्च कुल तथा चंद्रगुप्त को निम्न कुल का बताता है। तो विशाखादत्त का जो मुद्राराक्षस नामक नाटक है वह जो नंद वंश था उसको उच्च कुल का और जो मौर्य वंश का जो चंद्रगुप्त है उसको निम्न कुल का बताता है। इस ग्रंथ में चंद्रगुप्त को वृषल तथा कुलहीन कहा गया है। ठीक है ना। शूद्र उत्पत्ति के समर्थक विद्वानों ने इन दोनों शब्दों वृषल तथा कुलहीन को शूद्र जाति के अर्थ में ग्रहण किया है। अठारहवीं शताब्दी ईस्वी के मुद्राराक्षस के एक टीकाकार धुंडिराज ने चंद्रगुप्त को शूद्र सिद्ध करने के लिए एक अनोखी कहानी गढ़ी है। धुंडिराज के अनुसार स्वार्थ सिद्धि नामक एक क्षत्रिय राजा की दो पत्नियां थी, सुनंदा और मुरा। सुनंदा एक क्षत्राणी थी जिसके नौ पुत्र हुए जो नव नंद कहे गए। मुरा शूद्रा वृषलात्मजा थी, उसका एक पुत्र हुआ जो मौर्य कहा गया। ये कौन कह रहा है? धुंडिराज। ठीक है। ग्यारहवीं शताब्दी ईस्वी के दो संस्कृत ग्रंथ सोमदेव कृत कथा सरिसागर तथा क्षेमेन्द्र कृत वृहतकथामंजरी में चंद्रगुप्त की शूद्र उत्पत्ति के विषय में एक भिन्न विवरण मिलता है। इन ग्रंथों के अनुसार नंदराज की अचानक मृत्यु हो गई तथा इंद्रदत्त नामक एक व्यक्ति योग के बल पर उसकी आत्मा में प्रवेश कर गया तथा राजा बन बैठा। ठीक है। इसके बाद वह योगनंद के नाम से जाना जाने लगा। उसने नंदराज की पत्नी से विवाह कर लिया जिससे उसे हिरण्यगुप्त नामक पुत्र उत्पन्न हुआ। किंतु वास्तविक नंदराजा पूर्वानंद को पहले से ही चंद्रगुप्त नामक एक पुत्र था। योगनंद अपने तथा अपने पुत्र हिरण्यगुप्त के मार्ग में चंद्रगुप्त को बाधक मानता था, जिससे दोनों में वैमनस्य होना स्वाभाविक था। वास्तविक नंदराजा के मंत्री शकटार शकटार ने चंद्रगुप्त का पक्ष लिया।
चाणक्य नामक ब्राह्मण को अपनी ओर मिलाकर उसकी सहायता से शकटार ने योगनंद तथा हिरण्यगुप्त का अंत कर दिया तथा राज्य का वैध उत्तराधिकारी चंद्रगुप्त ही सिंहासन पर बैठा। इस प्रकार इन ग्रंथों में चंद्रगुप्त को नंदराज का पुत्र मानकर उसकी शूद्र उत्पत्ति का मत व्यक्त किया गया है। ठीक है, तो देखिएगा, पहले हमने ये पढ़े आपके कि भाई ब्राह्मण साहित्य है उसने क्या क्या साक्ष्य दिया। ठीक है, अब इसके बाद अपन देखते हैं बौद्ध साहित्य के साक्ष्य क्या क्या हैं। तो ब्राह्मण परंपरा के विपरीत बौद्ध ग्रंथों का प्रमाण मौर्यों के क्षत्रिय जाति से संबंधित करता है। तो बौद्ध साहित्य है वह क्या करता है कि भाई मौर्य हैं वो क्षत्रिय जाति से संबंधित थे, जबकि ब्राह्मण ग्रंथ कहते हैं कि वो शूद्र थे। ठीक है, यहाँ चंद्रगुप्त मौर्य क्षत्रिय वंश का कहा गया है। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछ लेते हैं एग्जाम में, ब्राह्मण साहित्य क्या कहता है चंद्रगुप्त मौर्य को, बौद्ध साहित्य क्या कहता है। तो बौद्ध साहित्य है वो कहता है कि जो चंद्रगुप्त मौर्य ये क्षत्रिय जाति का था। ठीक है, और जो चंद्रगुप्त है उनको मौर्य क्षत्रिय वंश का बताया गया है। ये मौर्य कपिलवस्तु के शाक्यों की ही एक शाखा थे। जिस समय कौशल नरेश विडफ ने कपिलवस्तु पर आक्रमण किया, शाक्य परिवार के कुछ लोग कौशल नरेश के अत्याचारों से बचने के लिए हिमालय के एक सुरक्षित क्षेत्र में आकर बस गए। यह स्थान मोरों के लिए प्रसिद्ध था, अतः यहाँ के निवासी मौर्य कहे गए। ठीक है ना कि भाई इनको मौर्य क्यों कहा गया उसके बारे में यहाँ पर बताया है बौद्ध साहित्य में। मौर्य शब्द मोर से ही निकला है, जिसका अर्थ है मोरों के प्रदेश का निवासी। एक दूसरी कथा में मौर्य नगर का उल्लेख हुआ है तथा यह बताया गया है कि यह नगर जिन ईंटों से निर्मित हुआ था उनकी बनावट मयूरों के गर्दन के समान थी, अतः नगर के निर्माता मौर्य नाम से प्रसिद्ध हुए। अनेक बौद्ध ग्रंथ बिना किसी संदेह के चंद्रगुप्त को क्षत्रिय घोषित करते हैं। महाबोधि वंश उसे राजकुल से संबंधित नरेंद्र कुल संभव बताता है, जो मौर्य नगर में उत्पन्न हुआ था। ठीक है, इसी प्रकार से बौद्ध ग्रंथ है महावंश, उसमें चंद्रगुप्त मौर्य नामक क्षत्रिय वंश में उत्पन्न कहा गया है। महापरिनिब्बान सूत में मौर्यों को पिप्पलिवन का शासक तथा क्षत्रिय वंश का कहा गया है। इसके अनुसार बुद्ध की मृत्यु के बाद मौर्यों ने कुशीनारा के मलों के पास उनके अवशेषों का अंश प्राप्त करने के लिए राजदूत भेजकर अपने क्षत्रिय होने के आधार पर ही दावा किया था। महापरिनिब्बानसूत नामक प्राचीनतम बौद्ध ग्रंथ है, अतः इसे ज़्यादा विश्वसनीय माना जाता है।
ठीक है, अब देखिए बौद्ध साहित्य कहता है कि भाई ये जो मौर्य थे ये क्षत्रिय थे। आप देखेंगे अपन जैन साहित्य के साख से, जैन साहित्य में हेमचंद्र का परिशिष्ट पर्वन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। इसमें चंद्रगुप्त को मयूर पोषकों के ग्राम के मुखिया की पुत्री का पुत्र बताया गया है। आवश्यक सूत्र ही हरिभद्रिया टीका में भी चंद्रगुप्त को मयूर पोषकों के ग्राम के मुखिया के कुल में उत्पन्न कहा गया है। यहाँ उल्लेखनीय है कि जैन नंदों को शूद्र बताकर उनकी निंदा करते हैं। जैन हैं वो नंदों, जो नंदवंश थे था उसके शासकों को शूद्र बताते हैं, उनकी निंदा करते हैं, जबकि वे मौर्यों की शूद्र उत्पत्ति का संकेत तक नहीं करते। ठीक है, जबकि जो जैन जो साहित्य है उसमें मौर्यों के लिए शूद्र उत्पत्ति का कोई उल्लेख नहीं किया गया है, जबकि नंदों को शूद्र बताया है। इस प्रकार जैन तथा बौद्ध दोनों ही साख से मौर्यों को मयूर से संबंधित करते हैं। इस मत की पुष्टि अशोक के लोरियान नंदनगढ़ के स्तंभ के नीचे के भाग में उत्कीर्ण मयूर की आकृति से भी हो जाती है। ठीक है, सर्वप्रथम ग्रून वेडेल महोदय ने यह बताया था कि मयूर मौर्यों का वंशीय चिन्ह था। इसी कारण मौर्य युग की कलाकृतियों में मयूरों का प्रतिनिधित्व देखने को मिलता है। इसी प्रकार से मार्शल का विचार है कि सांची के पूर्वी द्वार तथा अन्य भवनों को सजाने के लिए मोरों के चित्र बनाए जाते थे। सांची के विशाल स्तूप में भी मयूरों की कई आकृतियां उत्कीर्ण मिलती हैं। तो ब्राह्मण ग्रंथ क्या कहते हैं? मौर्य क्या थे? शूद्र थे। जबकि जैन और बौद्ध साहित्य कहता है कि नहीं, ये क्षत्रिय थे। अब देखिएगा विदेशी लेखकों के साख से विदेशी क्या कहते हैं इनके बारे में। सिकंदर के उत्तरकालीन यूनानी लेखकों ने चंद्रगुप्त के संबंध में जो विवरण दिए हैं वे यहाँ विचारणीय हैं। देखिएगा, यूनानी लेखक उसे एंड्रोकोटस आदि नामों से जानते हैं। यूनानी लेखक हैं वो चंद्रगुप्त मौर्य को एंड्रोकोटस कहते हैं। प्लूटार्क के विवरण से पता चलता है कि जब वह युवक था तभी स्वयं सिकंदर से मिला था। बाद में कहा करता था कि सिकंदर बड़ी आसानी से संपूर्ण देश को जीत लिया होता, क्योंकि तत्कालीन नंदराजा अपने कुल की निम्नता के कारण जनता में अत्यधिक घृणित एवं अप्रिय था। इससे निष्कर्ष निकलता है कि चंद्रगुप्त यदि स्वयं निम्न कुलोत्पन्न होता तो वह नंदों के कुल के विषय में ऐसी बातें नहीं करता। जस्टिन हमें बताता है कि चंद्रगुप्त यद्यपि सामान्य कुलोत्पन्न था, फिर भी दैवीय प्रेरणा व सम्राट बनने का महत्वाकांक्षा व महत्वाकांक्षा रखता था। एक बार सांड्रोकोटस की स्पष्टवादिता से सिकंदर अप्रसन्न हो गया और उसने उसे मार डालने का आदेश दिया। चंद्रगुप्त अपनी सतर्कता से बच गया, बच निकला। इन विवरणों से मात्र यही निष्कर्ष निकलता है कि वह राज परिवार से संबंधित नहीं था।
ठीक है, तो ये चंद्रगुप्त मौर्य है, उसके भाई वो कौन से वंश से संबंधित था, इनका विवरण अलग अलग विद्वानों ने दिया। अब देखिए उसका वर्ण निर्धारण, भाई एक्चुअल में उसका वर्ण कौन सा था, तो ये इन स, इन विविध प्रमाणों की आलोचनात्मक समीक्षा के बाद, जो भी अपन ने पढ़ी हैं पहले वाली बातें, उनकी समीक्षा करने के बाद ये कहा जा सकता है कि बौद्ध तथा जैन ग्रंथों का प्रमाण ऐतिहासिक दृष्टि से सर्वाधिक संतोषजनक है। ठीक है ना, कि वो क्षत्रिय था। वस्तुतः चंद्रगुप्त मौर्य क्षत्रिय ही था। उसे शूद्र अथवा निम्न जातीय सिद्ध करने के लिए हमारे पास कोई ठोस आधार नहीं है। सबसे बड़ी बात तो यह है कि चंद्रगुप्त का गुरु चाणक्य वर्णाश्रम धर्म का प्रबल पोषक था, जिसके अनुसार क्षत्रिय वर्ण का व्यक्ति ही राजत्व का अधिकारी हो सकता है। अर्थशास्त्र में उसने एक स्थान पर बताया है कि दुर्बल व्यक्ति भी यदि उच्च वर्ण, अभिजात वर्ण का हो तो वह निम्न कुलोत्पन्न अन अनअभिजात वर्ग बलवान व्यक्ति की अपेक्षा राजा होने के योग्य होता है। ठीक है, ऐसे व्यक्ति का वर्ण की श्रेष्ठता के कारण प्रजा स्वतः सम्मान करती है, उसकी आज्ञाओं का पालन करती है, जबकि शूद्रवंशी राजा घृणा का पात्र होता है। इन उदाहरणों से स्पष्ट सिद्ध हो जाता है कि यदि चंद्रगुप्त क्षत्रिय नहीं होता तो चाणक्य नंदों के विनाश के लिए उसे अपना अस्त्र नहीं बनाता। ठीक है, वह एक शूद्र को राजगद्दी पर कदापि नहीं बैठा सकता था। अतः चंद्रगुप्त को क्षत्रिय मानना ही सर्वथा समीचीन लगता है। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने चंद्रगुप्त मौर्य के वर्ण से संबंधित जो भी बातें हैं, उसके वंश से संबंधित जो भी बातें हैं, जो भी मत हैं, वो यहाँ पर आपको बताए, हमने यहाँ पर पढ़े। और चंद्रगुप्त मौर्य का प्रारंभिक जीवन, उसका साम्राज्य विस्तार, उसकी जो शासन व्यवस्था है, इनके बारे में हम आगे के वीडियोज में पढ़ेंगे। तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।